हेलो फ्रेंट्स वेलकम तो माई चैनल दोस्तों आज की जो क्लास होने वाली है यह क्लास नबर 18 होने वाली है और इससे पहले हम लोग 17 क्लासिस डिसकस कर चुके हैं तो अगर आपको वीडियो देखनी हो तो नीचे डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में लिंक है आप उन वीडियो को हम लोग complete कर लेते हैं और इसके बाद में जो next वीडियो होगी इसमें हम लोग compound interest और simple interest उसको भी complete कर लेंगे आ तो यह वाला टॉपिक बचा हुआ है इसको भी हम लोग next वीडियो में complete कर लेंगे टाइम कितना बचा है हमारे पास में लगबग 10-15 दिन बचे हैं हमारे प करना पड़ेगा और अगर आप चारे हो की नहीं हम तो अगले साल तक वेट कर सकते हैं तो फिर आपकी मर्जी है नहीं तो सलेक्षन हमें इसी बार लेना है तो चलिए का ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे हम लोग सिधर के कोशन के ओपर चलेंगे उससे पहले मैं आपक कम टाइम बचा है आप लोगों के पास में 15 मोक टेस्ट मिल जाएंगे आपको ये परिक्षा आफ है इसको आप लोग डाउनलोड कर लो ये कूपन कोड ग्रैम को भी 40 इसको यूज करोगे तो 15 मोक टेस्ट आपको मिल जाएंगे 150 रुपे में और बहुत सस्ते हैं सबसे नहीं आते हैं डी मोटिवेट होती हो कोई फायदा नहीं उस चीज का उसी लेवल तक की तयारी करो जिस लेवल का एक्जाम हमारा होने वाला है अब यहां पर मैं एक और चीज आपको बता दूं कि हमारा जो एक्जाम होने वाला है वो प्री लेवल का होने वाला है तो मैंन जादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, पहले कोशन के उपर चलते हैं, कैसले डियाई है, इसको कर लेते हैं, अब यह डियाई मैंने इंग्लिश में भी लिखी है, तो एक सेकिन वेट करिएगा, मैं वो भी दिखा दूँगा, लिखा हुआ है, कंपनी में कुल पांच संख्या मानव संसाधन में करद्ध करमचारियों की संख्या से 25 पर तिशद अधिक है, इवं आवास विभाग में करमचारियों की संख्या का संगत अनुपात 4 चार अनुपात 5 है अब यह कैसले डिया ही है इसको आप लोग एक बार ट्राइ करना चाहरे है तो ट्राइ कर लो और इंग्लिश में आपको चाहिए तो इंग्लिश में यहां पर लिखी हुए बस थोड़ा से यहां पर एक करेक्शन है यह जो 2x7 है इसको आप हटागे 2x9 कर पियुक्त कर दिया है बाकि सब कुछ सेम लिखा हुआ है एक बार आप दो अगने किस तरीके से बनाय जाए गो यह वह आप को बता दीता ओं देखिए गा दोनए तरीके से बताओंगा हिंदी और इंग्लिश में पहले हिंदिय वाला देख लगाए कि यह company में 5 विभाग है चलिए सोड़ा सा मैं जूम कर देता हूं इसको तो ये बोल रहा है कि कंपनी में पांच विभाग हैं तो मैंने यहाँ पर लिख दिया टोटल फाइफ डिपार्टमेंट उसके बाद मैं बोल रहा है कि जो वित्विभाग में करमचारियों की संख्या कितनी है अगर कुल है देखिएगा मैंने यहाँ पर लिखा 90 जो है वो कुल संख्या का 25 प्रतिशत है तो कुल संख्या कितनी हो जाएगी 360 इजली कर सकते हैं आप लोग कैसे करोगे 90 को डिवाइड कर दोगे 25 से और 25 से डिवाइड कर दोगे और 100 से गुना कर दोगे 100 परसें निकल जाएगा कितना आएगा हमारा 360 इजी है यहाँ तक कोई प्रॉलम नहीं आएगी आगे वो बोल रहा है कि करमचारियों की कुल संख्या के दो बटा 9 भाग करमचारी मानव संसाधन विकास में कारे रहत है तो मानव संसाधन विकास में कितने हो जाएगे 80 क्योंकि उसने क्या बोला है 2 by 9 तो टोटल कितना है 360? 360 multiply by 2 by 9 divide कर लेंगे हम लोग 40 times और 40 को 2 से multiply करेंगे तो 80 आजाएगे तो मानव संसाधन भी पता लग गया हमें कोई प्रॉलम नहीं आई उसके बाद हैं बोल रहा है कि विक्रे विभाग में कारे रत करमचारियों की संख्या मानव संसाधन विकास में कारे रत करमचारियों की संख्या से 25 परतीशत अधिक है यानि कि यह जो 80 है इसका 25 परतीशत जादा किसमे है विक्रे विभाग में तो 25% 80 का 25% अगर एक्स्ट्रा करना है तो 1 by 4 से डिवाइड करके एड़ कर दो तो 1 by 4 से डिवाइड किया 80 को तो कितना आ गया ये 20 और 20 को 80 में एड़ कर दिया तो कितना आ गया 100 तो विक्रवे भाग में कितने बंदे हो गए 100 यहां तक complete है अब यह जितना भी data दिया हुआ था इसमें remaining कितना बचा है देखे total कितना था 360 है हमारे पास में total उसमें से 270 हमारे count हो गए वित्वी भाग में 90 हैं मानस अंसादिन में 80 हैं और विक्रवे भाग में कितने हैं 100 हैं तो तीनों का मिलाकर 270 होगे 90 बंदे हमारे पास में बच गए अब जो 90 बंदे बचे हैं वो सुरक्षा और आवास विभाग में कारे कर रहे हैं और उनका नुपाच 4 नुपाच 5 है तो बस 90 को मैं 4 नुपाट माच में डिवाइड कर दूँगा तो कितना आ जाएगा 40 और 50 तो सुरक्षा में कितने 40 और आवास में कितने 50 कंप्लीट हो गया यहाँ पर डाटा अब आपसे कोई भी गोशिन पूछे आप लोग एजिली कर दोगी इंग्लिश में मैंने यहाँ पर पूरा का पूरा लिख दिया है फाइनेंस डिपार्टमेंट में 90 होगे जो की 90 इस 25 परसेंट आफ तो टो टो टल नंबर ओफ फाइनेंस यहाँ पर टोटल नंबर ओफ एंप्लोई कितने हो जाएंगे 360 हो जाएंगे उसके बाद में बोल र HRD यानि Human Resource Department वाला Human Resource Department में 80 है और वो 80 क्या है 2 by 9 है 360 का तो यहाँ पर मैंने लिख दिया है तो 80 हो गया और यह 25% more than HRD है तो यहाँ पर यह 100 हो जाएगा remaining same 90 हो जाएगा और दोनों को divide गर दिया है मैंने 4 to 5 में security पर 40 और HD पर कितना 50 अब यह HD क्या है HD है आपका housing department समझ गए यहाँ पर चलिएगा data complete हो चुका है हमने complete बना ली है कुछ भी ने था इस डियाई में और आपको मैं बता दूं कि यह IBPS RRB में आई होई डियाई प्री एक्जाम में IBPS RRB के प्री एक्जाम में आई होई डियाई है अब level देख सकते हो आप खुद कितना level का question आएगा question करते है एक चलिए वा question वो बोल रहा है कि मानव संसादन विभाग में कारियरत करमचारियों की संक्या सुरक्षा विभाग में कारियरत करमचारियों की संक्या से कितना प्रतिशत अधिक है HRD is more than what percent of security department यानि कि जो HRD है उसमें जो बंदे काम कर रहे हैं वो security department से कितना percent जादा है तो HRD में कितने काम कर रहे हैं HRD में हम लोग देख लेते हैं कितने काम कर रहे है 80 HRD का मतलब क्या है यहाँ पर मानव संसादन विभास तो मानव संसादन विभास यहाँ पर लिखा हुआ था लिए आगई कि कितना जादा है अब कितना जादा है 100% यह जादा होगे आंसर के आएगा 100% इस तरीके से भी आप solve कर सकते हो कि HRD अगर 80 है और हमारा security वाला 40 है तो HRD जो हैने कितना जादा है यही तो पूछा है उससे security से तो HRD कितना है 40 जादा है कहां से 40 से तो आप इस तरीकी से भी solve कर सकते हो इसको तो 40-40 divide हो जाएगा 100% आजाएगा इस तरीकी से अगर divide करते हो न तो 200 आपके पास आएगा और 200 में से फिर आपको 100% माइनस करना पड़ेगा तो अगर आपको यह तरीका पता है तो आप कर सकते तो ने तो simple 40-40 करके भी आप इसको solve कर सकते हो और आप कोई भी question आजा इस डियाई का आप लोग complete data आपके सामने है आप लोग easily बना लोगे चलेगा next डियाई की उपर चलते हैं जादा question मैं नहीं ले रहा हूं यहां पर next जो डियाई है न यह भी आपको अगर मैं कहूं की R पी ओ की प्री एक्जाम की डियाई है तो आप लोग शायद यकीन ही नहीं करोगे आप मेरा कि आर इतनी easy डियाई कैसे आ सकती है और यही actual level रहता है IBPS RRB Pre का क्योंकि वह यहां पर आपकी speed and accuracy चेक करता है वह आपका जो मतलब knowledge है वह आपकी means exam में चेक करेगा अभी आपकी सरिफ speed और accuracy चाहिए उसको अब वो क्या बोल रहा है एक पूरा का पूरा चार्ट बनाके देदिया है आपको और इसमें वो बोल रहा है कि सोमवार मंगलवार बुद्वार ब्रस्पतिवार शोकरवार Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Friday अब उसमें एक बंदे हैं दो A और B जो कि treadmill पे दोड़ रहे है • treadmill होता है न आख जाते हों कि आप लोग देखा को trending कर나 है का होता है तो उसमें calories क्या कर रहे है बर्न ईकारण करना है calories को अपनी burn कर रहे है क्यलोरीज को खतम कर रहे है तो आब वो बोल रहा है कि A क्या करता है Monday को 50 calories Tuesday को 285 करता है Wednesday को 90 करता है Thursday do 160 करता है Fridayoi 180 करता है सेम इसी तरीके से B का भी डाटा दिया हुआ है अब यह क्या किया इसने कि यहां पर जो डाटा दिया हुआ है ना वही डाटा इसने लिखके दे दिया तो अब यारी कि इस डाटा के आपको ज़रूत है कि आप बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि हमें तो जो डाटा ची वो हमारे पास में नीचे लिखा हुआ है अब बताव इस से आसान डिया या आप क्या लोग है एक्जाम में चलिए क्वेशन के ओपर चलते हैं इसमें कुछ समझने वाला कुछ है नहीं क्वेशन देखेगा बोल रहा है कि दोनों वेक्तियों A और B के दुआरा वो दुआर को दहन की गई कैलोरी यानि कि वेडनेस डे को जो कैलोरी नोंने बन की वो और इनहीं के दुआरा मंगलवार को ट्यूजडे को जो कैलोरी बन की गई थी उसके बीच में अनुपात क्या है ratio क्या होगा तो A और B का आप सबसे पहले कितना निकालना पड़ेगा Wednesday का और फिर Tuesday का दोनों को क्या करना पड़ेगा रेशू निकालना है बस इतना सा easy से question है तो A का Wednesday का मैं निकाल लूँ तो कितना आ जाएगा A का अगर Wednesday का और B का Wednesday का दोनों को add करें तो 90 प्लस 125 तो यह कितना होगे 215, 215 क्योंकि अगर 125 में अगर हम 100 जोड़ते हैं तो 215 हो जाता है, 10 कम कर देंगे तो 200, sorry, 125 में 100 जोड़ेंगे तो 225 होता है, उसमें से 10 कम कर देंगे तो 215 हो जाएगा, सेम का मंगलवार के लिए करना है, तो यह कितना हो जाएगा, 285, अब उसने रेशियो किसका किस से पुछा है यह देख लेते हैं, वेडनेस डे का पूछा है Tuesday से, तो अब आप सॉल कर लो इस question को, और अगर आपने कर लिया हो तो चलिए, वेडनेस डे को कितना था, 215 और Tuesday को क इतना है, 285, दोनों को सॉल कर लिया, 43 by, 43 by 57 भी लिख सकता हूँ, मैं इसको इस तरीके से भी लिख सकता हूँ, या फिर 43, ratio 57 भी लिख सकता हूँ, आंसा एकदम सही आने वाला है, IVPS RRB का लेवल है, फिर से मैं आपको यह याद करा देता हूँ, आपको मैं बता देता हू कर यह आप लोग यह ना समझोगी, यह जो कोईशन मैं करवा रहा हूँ, यह मैंने बस easy-easy से कोईशन करवा दिये, यह उसी का लेवल है, उसी के दिये कोईशन है, वही हम लोग सॉल कर रहे हैं यापर, चलिए एक और कोईशन सॉल कर लेते हैं इस चीद से, वो बल रहा है कि यदि A एवं B द्वारा देहन की गए कैलोरी की संख्या में, शुक्रवार की अपेक्षा, शनिवार को 10 प्रतिशत एवं 20 प्रतिशत की व्रद्धी हो गई, तो उनके द्वारा शनिवार को देहन की गए कैलोरी की खुल संख्या क्या थी? if the number of calories consumed by A and B was increased by 10% 20% respectively on Saturday then Saturday then Friday what was the total number of calories burned by them on Saturday वो ये बोल रहा है कि अगर Friday को क्या करता है A अगर 100 burn करता है तो वो Saturday को कितनी करेगा इससे 10% जादा तो ये उसकी Friday की है और ये उसकी Saturday की सेम इसी तरीके से B के लिए भी Friday में जो भी होने वाली है वो 20% extra हो जाएगी तो चलिए D.I.E. पर चलता है तो Friday को देखना है A के लिए तो A के लिए Friday को कितना है 180 तो 180 प्लस 180 का 10% कितना हो जाएगा 18 और B के लिए बोल रहा है 145 तो 145 का 20% कितना होगा 20% का मतलब 1 by 5 1 by 5 का मतलब हो गया 145 को 5 से डिवाड करेंगे तो 5 तो 10 और ये हो गया हमारा 29 बस दोनों को add करना है और आप से पूछा क्या है वो देख लेते हैं दोनों को add करने के बाद वो बोल रहा है कि Saturday को कितनी होगी तो दोनों को add कर देंगे बस A के लिए क्या हो गया है कि 180 प्लस 18 ये पाई चार्ट है आपका एक तरीके का और आर आर भी पी ओ का है ये डी आई फिर से मैं बता दूँ कि आर आर भी पी ओ का आया वा डी आई है ये आप लोग देख लिजेगा लास्ट येर के जो कोईशन पेपर थे पिसले दो तिन साल के उनी कोईशन पेपर में से मैंने ये कोईशन उठाएं तो लेवल भी आप लोग को साथ साथ मैं बताते चलूँ कि किस तरीके का रहता है आप देखेगा यहां पे एक चार्ट बनाके देदिया एक पाई चार्ट बनाके देदिया इसने और इसमें डिवाइड कर दिया इसने T, P, Q, R और S को अलगलग परसंटेज में तो अब यह देखे आपने आप में क्या है एक पूरा का पूरा 100% है यह आप जब इन सब को एड़ करोगे तो 100% हो जाएगा और इस 100% की वैल्यू कितनी दियो यह 800 क्या बूला है उसने 800 वैल्यू है इसकी तो अगर 100% की वैल्यू कितनी है 800 है समझे ना इस बात को तो 1% की वैल्यू कितनी होगी 8 8 होगी 1% की वैल्यू तो अगर 1% की वैल्यू 8 है तो T की वैल्यू कितनी हो जाएगी 12 से मल्टिप्लाइ कर देंगी पी की value कितनी हो जाएगी 8 multiply by 8 को multiply कर दें किसे 18 से और Q की किसे हो जाएगी हाँ हर एक number को बस 8 से multiply करके हमें लिखते जाने तो अब हमारे पास में value आ गई है सब की T की, P की, Q की, R की और S की सब की value आगी है हमारे पास में अफरक नहीं पड़ता है वो यहाँ पर क्या बोल रहा है कुछ निची है हमें total यह था बस 800 है और हमें पता दिल गया T, P, Q, R, S कितना है इतना अलग-अलग इनकी value होने वाली है अब इस data को भी देखने की जरूत नही है क्योंकि अगर वो percentage के लिए पूछेगा तो direct इसमें से देख लेंगे नहीं तो सारा data हमारे पास यहाँ पर लिखा हुआ मिल गया है हमें चलिएगा अब question के ओपर चलते question बोल रहा यदि store Q में उपलद ठहले में से 1 बटा 12 भाग ठहलों की बिक्री नहीं हो सकी जो Q था उसमें से 1 बटा 12 की बिक्री नहीं होई तो Q में कितने हैं 112 और 192 का 1 बटे 12 निकाल देंगे एक बटे 12 यह नहीं की divided by 12 तो कितना आ जाएगा 16 तो 16 ऐसे ठहले थे जो बिके ही नहीं, there is a number of 1 by 12 bags of bag available in store Q and 3 by 16 part of bag in store T, वो क्या बोल रहा है, there is no sell, वो sell हुए ही नहीं, 1 by 12 तो यह है, Q के लिए कितना आ जाएगा 16, और T के लिए कितना बोल रहा है, वो 3 by 16 नहीं बिके, तो 96 का 3 by 16 निकालेंगे, तो कितना आ जाएगा, 18 आ जाएगा हमारे पास में simple सा question था, उसके बाद में बोल रहा है कि how many bags were sold by T and Q, तो कितने bag उन दोनों ने मिलकर बेच दिये, तो देखे, Q के पास कितने bag थे, 192, T के पास कितने bag थे, 96, दोनों का add किया कितना है, 288, minus कर दिया कितना, 18 plus 16, क्योंकि यह तो हमारे पास BK नहीं, तो यह minus कर देंगे, और हमारे पास बचेगा कितना, 254, तो यानि कि दोनों ने मिला कर कितने bag बेचे है, 254 बेचे है, easy question है, IBPS, RRB, PO level का question है, यह आप लोग देख सकते हो, तो आपका यहाँ पर knowledge नहीं चेक करवा रहा है, वो बस speed and accuracy चेक करवा रहा है, तो यह जो question है, मैं जादा नहीं ले रहा ह क्योंकि हम लोग अभी तयारी कर रहा है, अच्छे सा IBPS, RRB के लिए, तो फिलाल के लिए सिर्फ इतना ही था, मिलते हैं next video में, thank you